Hello everyone, very very good afternoon. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UP B.Ed entrance exam 2024 के बारे में कि इसके ऑनलाइन फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे, फॉर्म की लास्ट डेट क्या होगी, एग्जाम इसका किस मंथ में होगा, रिजल्ट कब आएगा, काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी, जिनका इस वर्ष ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन फाइनल ईयर है क्या वो फॉर्म को भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं, one year B Ed, two year B Ed, four year B Ed का फॉर्म एक साथ आएगा या अलग अलग आएगा, यूपी डीएलएड 2024 का फॉर्म किस मंथ में आएगा, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। UP DElEd UP BEd teaching exam की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए अभी कभी education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करिए ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम थोड़ा सा बात कर लिए रहे हैं UP DElEd online form 2024 के बारे में। देखिए, इसके जो फॉर्म है आपको जो है अप्रैल में मिलेंगे। कब मिलेंगे? अप्रैल में देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, अप्रैल में आपको देखने को मिल जाएंगे। इसमें अगर हम स्पेशल यूपी की बात करें तो यूपी में जो डीएलएड में एडमिशन होता है वो मेरिट बेस्ड होता है। बिहार में आपका जो है एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू एडमिशन होता है। बिहार डीएलएड के ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं और यूपी डीएलएड का फॉर्म आएगा आपका अप्रैल लास्ट में, कभी कभी मई भी हो जाता है। तो अप्रैल मई मान के चलिए आपका जो है फॉर्म आ जाएगा। इसमें मेरिट बेस्ड होता है, टेंथ की देखी जाती है मेरिट, ट्वेल्थ की देखी जाती है एंड ग्रेजुएशन की आपकी जो है मेरिट देखी जाती है। ओके, तो इसमें जो है आपका मेरिट बेस्ड होगा। ओके, अब हम बात करेंगे b ed entrance exam 2024 के बारे में। अगर हम पिछली बार की बात करें तो पिछली बार एक फरवरी को इसका जो है नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया था, यानी कि कल की डेट को इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया था और 10 फरवरी से फॉर्म शुरू हो गए थे। तो क्या 2024 का जो नोटिफिकेशन है बीएड का कल जारी हो सकता है? बिल्कुल जारी हो सकता है। फरवरी की फर्स्ट वीक में ही आपका नोटिफिकेशन 100% आ जाएगा। ओके, तो आपके फॉर्म, मैंने पहले भी बताया था, आपके फॉर्म आ जाएंगे, फॉर्म स्टार्ट होंगे वो फरवरी के सेकेंड वीक से ही, यानी कि 8 फरवरी से 15 फरवरी के बीच में हर हाल में आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। ओके ना, तो आप लोगों को इस बार जैसे बीएड करना है तो तैयारी आप लोग शुरू कर दीजिए। कल के बाद आपको कभी भी इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे बच्चों में डाउट है कि जो वन ईयर का बीएड है, टू ईयर का बीएड है, फोर ईयर का बीएड है, इसका फॉर्म एक साथ आएगा? नहीं, फॉर्म जो आएगा अभी ये केवल टू ईयर वाला आएगा, टू ईयर वाला। अब जो यहाँ पे फोर ईयर वाला बीएड है, वन ईयर वाला बीएड है, इसमें क्या होगा, अलग अलग यूनिवर्सिटियों में इसको चलाए जा रहे हैं धीरे धीरे। 2030 के बाद इसको जो है मतलब पूर्ण रूप से स्टार्ट किया जाएगा। जैसे अभी स्पेशल जो यूपी बीएड का एंट्रेंस एग्जाम होता है तो बाद में केवल चार वर्षीय बीएड का ही केवल एंट्रेंस एग्जाम हुआ करेगा। अभी जो फॉर्म आएगा डियर, ये जो एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू जो आपका होगा ये टू ईयर वाला आएगा अभी फॉर्म। उसके बाद जैसे अगर हम बात करें लखनऊ विश्वविद्यालय की, तो लखनऊ विश्वविद्यालय में जो है 4 ईयर का बीएड जो है स्टार्ट किया जा रहा है, 1 ईयर का भी बीएड स्टार्ट किया जा रहा है। अभी वहाँ पे टाइम लगेगा, थोड़ा सा स्टार्ट हो जाएगा 2024 में ही, बट वहाँ पे थोड़ा सा समय लगेगा। हो सकता है कि जो 2 ईयर का जो नोटिफिकेशन आ रहा है इसके साथ 1 ईयर का बीएड आ जाए। जिनके पास जैसे पीजी है तो उनका 1 वर्ष का हो जाएगा, बट 4 ईयर वाला तो एक साथ नहीं आएगा, ये जो है अलग से ही स्टार्ट होगा। इंटर के बाद जैसे जो बच्चे टीचिंग में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो वो 4 ईयर इंटीग्रेटेड बीएड कोर्स कर सकेंगे। ओके, उनकी जो है ग्रेजुएशन की डिग्री एंड बीएड की डिग्री दोनों एक साथ दी जाएगी। ओके, अब यहाँ पे जैसे फॉर्म आ जाता है कल के बाद कभी भी, जैसे 3 से 4 दिनों में आ जाता है, तो इसकी लास्ट डेट क्या होगी, कम से कम 25 दिन का समय आपको दिया जाएगा। और इसका एग्ज़ाम लास्ट अप्रैल में, पिछली बार इसकी जो एग्ज़ाम डेट दी गई थी 20 से 25 अप्रैल दी गई थी, और फिर 2 महीने फॉर्म की तिथि को बढ़ा दिया गया, तो फिर एग्ज़ाम डेट भी एक्सटेंड हो गया 2 महीने। तो इस बार भी मान के चलिए अगर फरवरी में आता है फॉर्म, इस जो तिथि है फॉर्म की तिथि 100% इस वर्ष बढ़ाई जाएगी, क्योंकि आवेदन थोड़ा सा कमाएंगे बीएड में, ऐसा नहीं है आएंगे थोड़ा सा बट कमाएंगे, बस यही होगा फ़र्क। तो डेट बढ़ाएंगे और ये मान के लिए कि आपका जो एग्ज़ाम होगा डियर मई में हो जाएगा। ओके, तो सरकारी सीट अगर आपको लेनी है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और जो क्लासेस हमारे चैनल पे स्टार्ट हैं देखिए, बेस्ट बुक आप लोग ले सकते हैं, चक्षु पब्लिकेशन की बुक से अपनी जो है प्रिपरेशन आप लोग कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इसका कवर पेज ये देख सकते हैं, कला वर्ग की स्टडी गाइड बुक है। इसमें आपको 2017 से 23 तक के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, 2700 से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पाठ्यक्रम अनुसार आपको जो है इसमें देखने को मिल जाएंगे। यह पुस्तक हर हाल में अन्य पुस्तकों से श्रेष्ठ है, नए पैटर्न पर है। यहाँ पे देखेंगे एस आर आर पब्लिकेशन की बुक एंड नीचे इसका एग्जाम पैटर्न दिया गया है। नीचे और भी आएंगे तो यहाँ पे इसकी विषय सूची देख सकते हैं, सिलेबस देख सकते हैं एंड ये देख सकते हैं 2022 का पेपर लगाया गया है, पूरा टॉपिक वाइज लगाया गया है। बहुत ही अच्छी बुक है, आप जो है अपनी सरकारी सीट की तैयारी इस बुक से कर सकते हैं। और चक्षु प्रकाशन की जो है गाइड के अलावा प्रैक्टिस सेट की भी बुक आती है, तो अपनी तैयारी को और भी बेहतरीन करने के लिए इनकी प्रैक्टिस सेट की बुक ले सकते हैं। प्रैक्टिस सेट की बुक में आपको उनतालीस सौ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सात सॉल्व पेपर, पंद्रह प्रैक्टिस सेट आपको अलग से देखने को मिल जाएंगे। तो दोनों पुस्तकें आपको हर मार्केट पे बहुत ही आसानी से मिल जाएंगी। आप इसे ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। बाकी बी एड डी एल एड से रिलेटेड कुछ भी डाउट्स हैं तो आप कमेंट बॉक्स में डाउट क्लियर कर सकते हैं। बाकी क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं, आप प्लेलिस्ट में जाइए, आपको सिलेबस की वीडियो, एग्जाम पैटर्न की वीडियो एंड क्लासेस जो हैं मिल जाएंगी। ओके, चलिए, और बाकी कल से जो है कंटिन्यू आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, बिल्कुल फ्री में आप लोग हमारे चैनल से जुड़कर अपनी तैयारी कर सकते हैं। फॉर्म की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much. जब भी नोटिफिकेशन आएगा तुरंत आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। Bye bye, take care.